चैप्टर हमारे दोस्त organic chemistry. तो organic chemistry में आज हम लोग ऑर्गेनिक कंपाउंड का क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। कार्बन एटम के पास चार ठो डिग्री होता है, एक है प्राइमरी कार्बन, दूसरा सेकेंडरी कार्बन, तीसरा टर्सरी कार्बन और चौथा क्या है क्वाटरनरी कार्बन। तो प्राइमरी कार्बन को क्या बोलते हैं? One degree carbon. Secondary carbon को टू डिग्री कार्बन बोलते हैं, टर्सरी कार्बन को थ्री डिग्री कार्बन और क्वाटरनरी कार्बन को फोर डिग्री कार्बन। जब कार्ब सॉरी जब कार्बन जुड़ा हुआ हो एक अन्य कार्बन से तो उसको बोलते हैं प्राइमरी कार्बन। सेकेंडरी कार्बन, जब कार्बन जुड़ा हुआ हो दो अन्य कार्बन से तो उसको बोलते हैं सेकेंडरी कार्बन। टर्सरी कार्बन, जब कार्बन जुड़ा हुआ हो थ्री अन्य कार्बन से तो उसको बोलते हैं टर्सरी कार्बन। क्वाटरनरी कार्बन, जब कार्बन जुड़ा हुआ हो चार अन्य कार्बन से तो उसको बोलते हैं क्वाटरनरी कार्बन। देखिए दोस्त, ये हमारा किनारे वाला कार्बन तो उसको बोलते हैं टर्मिनल कार्बन। ये हमारा बीच वाला कार्बन तो उसको बोलते हैं नॉन टर्मिनल कार्बन। ये भी हमारा बीच वाला कार्बन तो नॉन टर्मिनल कार्बन। ये हमारा नॉन टर्मिनल कार्बन। ये किनारे वाला कार्बन है तो इसको बोलेंगे टर्मिनल कार्बन। ये किनारे वाला कार्बन है तो ये हमारा टर्मिनल कार्बन। ये भी किनारे वाला कार्बन है तो इसको बोलेंगे टर्मिनल कार्बन। ये भी किनारे वाला कार्बन है तो बोलेंगे टर्मिनल कार्बन। अब देखिए ये कार्बन एक कार्बन से जुड़ा हुआ है इसलिए इसको बोलेंगे वन डिग्री कार्बन। ये कार्बन एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन और चार कार्बन से जुड़ा हुआ है इसलिए इसको बोलेंगे फोर डिग्री कार्बन। ये कार्बन दो ठो कार्बन से जुड़ा हुआ है इसीलिए इसको बोलेंगे टू डिग्री कार्बन। ये कार्बन एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन से जुड़ा हुआ है इसलिए इसको बोलेंगे थ्री डिग्री कार्बन। ये कार्बन एक कार्बन से जुड़ा हुआ है इसलिए इसको बोलेंगे वन डिग्री कार्बन। ये कार्बन एक कार्बन से जुड़ा हुआ है इसको बोलेंगे वन डिग्री कार्बन। ये कार्बन एक कार्बन से जुड़ा हुआ है तो इसको बोलेंगे one degree carbon. Terminal carbon हमेशा वन डिग्री कार्बन होता है। सी एच फोर को सी एच फोर को प्यार से क्या बोलते हैं? मीथेन। और इसके पास एक ठो कार्बन है, एक कार्बन को बोलते हैं मिथाइल कार्बन। इसी को बोलते हैं सुपर प्राइमरी कार्बन। इसी को बोलते हैं zero degree carbon. Organic compound का वर्गीकरण, तो वो खासम खास कंपाउंड जिसको प्लांट और एनिमल से प्राप्त करते हैं उसको ऑर्गेनिक कंपाउंड बोलते हैं। जिस तरह मेरे क्लास के दो कंपोनेंट है बॉयज एंड गर्ल्स, उसी तरह ऑर्गेनिक कंपाउंड के दो कंपोनेंट है ओपन चेन और क्लोज चेन, एसाइक्लिक चेन और साइक्लिक चेन, एलिफेटिक ऑर्गेनिक कंपाउंड और एरोमेटिक ऑर्गेनिक कंपाउंड। तो ओपन चेन दो प्रकार का, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड।
साइक्लिक चेन दो प्रकार का, एक है होमोसाइक्लिक, दूसरा है हेट्रोसाइक्लिक। तो होमोसाइक्लिक को प्यार से बोलते हैं कार्बोसाइक्लिक। और होमोसाइक्लिक दो प्रकार का, एरोमेटिक और एलिसाइक्लिक। हेट्रोसाइक्लिक चेन दो प्रकार का, एक है एरोमेटिक और दूसरा है एलिसाइक्लिक। ओपन चेन का दूसरा नाम है एसाइक्लिक चेन, तीसरा नाम है एलिफेटिक ऑर्गेनिक कंपाउंड। तो एक ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड जिसके पास ओपन चेन, उसको बोलते हैं एलिफेटिक ऑर्गेनिक कंपाउंड। अली का मतलब हो गया दोस्त एनिमल और फैटी का मतलब हो गया फैट, जिसको एनिमल के फैट से प्राप्त करते हैं उसको बोलते हैं एलिफेटिक चेन। देखिए दोस्त, जब दो ठो, ये हमारा टर्मिनल कार्बन, ये भी टर्मिनल कार्बन है, तो जब दो टर्मिनल कार्बन एक दूसरे से कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करते हैं उसको बोलते हैं ओपन चेन। तो वह ऑर्गेनिक कंपाउंड जो धारण करता हो स्ट्रेट और ब्रांच चेन कार्बन आइटम के बीच, उसको बोलते हैं ओपन चेन। ये देखिए कार्बन का चेन क्या स्ट्रेट चेन है, तो उसको बोलेंगे ओपन चेन। ये कार्बन का चेन स्ट्रेट है, अब स्ट्रेट में एक कार्बन ब्रांच के रूप में आ गया है तो इसको बोलेंगे branch chain. Saturated organic compound, तो एक ऐसा का ऑर्गेनिक कंपाउंड जो जुड़ा हुआ हो सिंगल बॉन्ड से, उसको बोलते हैं सैचुरेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड। जो धारण करता हो कार्बन आइटम के बीच सिर्फ सिंगल बॉन्ड, उसको बोलते हैं सैचुरेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड। ये भी कार्बन का आइटम, ये भी कार्बन का आइटम, तो कार्बन कार्बन के बीच क्या है सिंगल बॉन्ड, तो ये हो गया सैचुरेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड। ये भी कार्बन है, ये भी कार्बन है, कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड है, तो ये हो गया सैचुरेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड। ये भी कार्बन है, ये भी कार्बन है, कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड है, तो ये हो गया saturated organic compound. Unsaturated organic compound, तो एक ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड जिसके पास नहीं हो सिंगल बॉन्ड, तो क्या हो डबल और ट्रिपल बॉन्ड, उसको बोलते हैं अनसैचुरेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड। तो जो धारण करता हो कम से कम एक डबल और एक ट्रिपल बॉन्ड दो ठो कार्बन आइटम के बीच, उसको बोलते हैं अनसैचुरेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड। दो ठो कार्बन है और कार्बन कार्बन के बीच क्या है डबल बॉन्ड, तो इसको बोलते हैं अनसैचुरेटेड ऑर्गेनिक कंपाउंड। दो ठो कार्बन है और कार्बन कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड है, तो इसको बोलते हैं unsaturated organic compound. Close chain का दूसरा नाम है साइक्लिक ऑर्गेनिक कंपाउंड। तो साइक्लिक कंपाउंड जो धारण करता है रिंग सिस्टम को, उसको बोलते हैं क्लोज्ड चेन। देखिए दोस्तों, ये कार्बन है, ये कार्बन, ये कार्बन है, ये तीनों कार्बन क्या है पूरा तरह से घिरा हुआ है, तो उसको बोलेंगे क्लोज चेन। एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, पाँच कार्बन, छः कार्बन। तो ये देखिए हमारा बेंजीन का रिंग है।
ये ऑक्सीजन दो ठो मिथाइलिन ग्रुप से जुड़ा हुआ है, तो ये हमारा क्या है? Close chain. Homocyclic का दूसरा नाम है कार्बोसाइक्लिक ऑर्गेनिक कंपाउंड। तो वह रिंग सिस्टम जो धारण करता है सिर्फ एक कार्बन आइटम को, उसको बोलते हैं होमोसाइक्लिक कंपाउंड। ये देखिए दोस्त, ये हमारा क्या क्लोज चेन है, तो क्लोज चेन के लिए साइक्लो लिख दिए। इसके पास तीन कार्बन है तो रूट वर्ड प्रोप हो गया। कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड है तो एन लिख दिए, पूरा नाम हो गया साइक्लोप्रोपेन। ये हमारा क्या बेंजीन का रिंग है, क्योंकि यहाँ पाई बॉन्ड एक छोड़कर पाई बॉन्ड है, पाई बॉन्ड एक छोड़कर पाई बॉन्ड है, इसको बोलेंगे बेंजीन का रिंग। बेंजीन के रिंग से जुड़ा हुआ है हाइड्रोक्सी फंक्शनल ग्रुप, तो इसको बोलते हैं फिनोल। हेट्रोसाइक्लिक ऑर्गेनिक कंपाउंड, तो वह रिंग सिस्टम जो बना हुआ है कम से कम दो अलग-अलग एलिमेंट से, उसको बोलते हैं हेट्रोसाइक्लिक ऑर्गेनिक कंपाउंड। देखिए दोस्त, ये हमारा बेंजीन का रिंग है, यहाँ पर ये जो जहाँ पर दो लाइन इंटरसेक्ट करता है उसको क्या बोलते हैं? मोड। यहाँ भी कार्बन है, यहाँ भी कार्बन है, यहाँ भी कार्बन है, यहाँ भी कार्बन और यहाँ भी कार्बन, और ये क्या है? नाइट्रोजन। तो कार्बन के अलावा नाइट्रोजन है, तो इसको बोलते हैं हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड। इसका नाम हो गया पिपेराइडिन। जहाँ पर दो लाइन, जहाँ पर दो लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करता है उसको बोलते हैं लाइन ऑफ इंटरसेक्शन या मोड। यहाँ पर क्या कार्बन का आइटम है, यहाँ भी कार्बन है, यहाँ भी कार्बन है, यहाँ भी कार्बन है, यहाँ भी कार्बन और यहाँ भी कार्बन। कार्बन के अलावा नाइट्रोजन है। यहाँ पर pi bond, sigma bond, pi bond, sigma bond, pi bond है। रेजोनेंस का कंडीशन है, इसको बोलते हैं प्यारीडाइन। एक, दो, तीन, चार और पाँच, फाइव मेंबर्ड ऑक्सीजन आइटम को क्या बोलते हैं? फ्यूरान। ओ के लिए इपॉक्सी लिख दिए, दो ठो कार्बन के लिए रूट वर्ड हो गया ईथ, कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड है तो एन लिख दिए, पूरा नाम हो गया इपॉक्सी इथेन।